हाँ जी, गुड इवनिंग। आज मैं आपको प्रैक्टिकली दिखाने वाला हूँ कि हमारी GST Returns कैसे फर्निश करी जाती है। ये आपको क्यों दिखाया जा रहा है? क्लास में आपको जितनी भी चीज़ें बताई गई थी वो थियोरेटिकली आपको समझ आ गई होंगी, दिमाग में बैठ गई होंगी, लेकिन स्टिल कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें आपको समझ आने वाली हैं जब आप प्रैक्टिकली देखेंगे GST Returns कैसे फर्निश करी जाती है। तो वही चीज़ें प्रैक्टिकली देखने का प्रोसेस चालू करेंगे। मैं अपनी खुद की रिटर्न्स जो भी हमारी फर्निश होती हैं वही आपको दिखाने वाला हूँ ताकि आपके दिमाग में सारी की सारी चीज़ें बैठ जाएँ और कोई भी जो भी डाउट्स आ रहे होंगे वो भी क्लियर हो जाए। तो प्रोसेस को चालू करते हैं। चालू करने के लिए क्या करना होगा, सबसे पहले जीएसटी के कॉमन पोर्टल पे आना पड़ेगा, जो कि आपको यहाँ पे दिख रहा है G S T dot G O V dot in. यहाँ पे आ जाइएगा और उसके बाद लॉगिन पे क्लिक करिएगा, जिसके बाद आपको लॉगिन करना होगा अपने क्रेडेंशियल्स डाल के। वो चीज़ें मैं डालनी शुरू करता हूँ। और एक और चीज़ याद रखिएगा, आपको जितनी भी चीज़ें यहाँ पे बताई जाएंगी ज़्यादा अच्छे से तभी समझ आएंगी जब आपने GST Returns वाला चैप्टर खत्म कर रखा हो, चाहे हमारी क्लासेस से चाहे खुद से सेल्फ स्टडी करके। ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, आपको पता होना चाहिए उन प्रोविजंस के बारे में, क्योंकि जब तक आपको कोई भी चीज़ थ्योरेटिकली अच्छे से नहीं पता होती है उसका प्रैक्टिकल एस्पेक्ट समझ नहीं आता है। तो मेरी एडवाइस आपको यही होगी, अगर आपने अभी तक रिटर्न्स वाला चैप्टर नहीं पढ़ा है तो इस video को मत देखिएगा, इसको साइड में रख दीजिएगा। पहले रिटर्न्स का चैप्टर खुद से कंप्लीट करिएगा और उसके बाद ही इस वाली video को देखिएगा, बहुत अच्छे से चीज़ों को इंटर रिलेट कर पाएंगे। चलिए मैं क्रेडेंशियल्स को डालता हूँ। ये देखिए, लॉगिन करने के बाद आपको रिटर्न्स का डैशबोर्ड खोलना होता है, जो कि आप कैसे खोल सकते हैं। सर्विसेज पे क्लिक करिएगा, वहाँ पे आपको यहाँ पे रिटर्न्स देखने को मिल रही हैं, इस पे क्लिक करिएगा और इसके बाद रिटर्न्स डैशबोर्ड इस पे क्लिक करिएगा, जिसके बाद ये खुलने वाला है जो कि मैंने आपको दिखाया हुआ था। इसमें आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा कि कौन से महीने की रिटर्न आप फर्निश करना चाहते हैं। अब यहाँ पे हमने क्वार्टरली बेसिस चूज नहीं कर रखा रिटर्न्स को फर्निश करने का, which is why हमें G S T R 1 and G S T R 3B दोनों ही मंथली बेसिस पे फर्निश करनी होगी। तो यहाँ पे मैं फाइनेंशियल ईयर 21-22 के अंदर क्वार्टर नंबर 1 में कौन से मंथ के लिए रिटर्न को फर्निश करना चाह रहा हूँ, मई मंथ के लिए करना चाह रहा हूँ, because अभी कौन सी डेट आपकी निकल के आ गई है, 25 जून, उस डेट पे यहाँ पे फर्निशिंग वाली एक्टिविटी करी जा रही है। तो चलिए सर्च करते हैं। सर्च करते ही आपको दिखा दी जाएगी G S T R 1 ये फर्निश करना चाहते हैं तो इस वाली टाइल पे क्लिक करिएगा। G S T R two A, two B, इनके रिस्पेक्ट में अगर आप देखना चाहते हैं कि कितना I T C आपके जीएसटी नंबर के अगेंस्ट मैप कर दिया गया है, वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। पूरा का पूरा इनपुट टैक्स जितना भी आपके जीएसटी नंबर के अगेंस्ट मैप करा गया है सब कुछ आपको टू ए टू बी में मिल जाएगा। लेकिन क्या आप पूरे को अवेल कर सकते हैं? नहीं, अवेल उतना ही कर सकते हैं जो भी सेक्शन नंबर 16 टू सेक्शन नंबर 21 आपको अलाउ करते हैं। तो आपको सेक्शन नंबर 16, 17, 18, 19, 20, 21 छः के छः सेक्शंस गो थ्रू करने पड़ेंगे खुद से, एंड सेल्फ असेसमेंट बेसिस पे जितना भी आईटीसी लेने के लिए आप एलिजिबल होंगे उतना ही लेना पड़ेगा। ये नहीं कि जितना भी यहाँ पे रिफ्लेक्ट कर रहा है पूरा का पूरा ले लो। यहाँ पे तो बस वो दिखाया जाता है कि कितना इनपुट टैक्स आपके जीएसटी नंबर से मैप करा गया है और उस इनपुट टैक्स के रिस्पेक्ट में आपके सप्लायर्स ने अपनी GST R 1 furnish कर दी है, तभी वो वाला इनपुट टैक्स यहाँ पे आपको दिख रहा है।
नेक्स्ट आपको देखने को मिल रही है यहाँ पे G S T R three B. अच्छा, मजे की बात देखिए, प्रैक्टिकली आपने ड्यू डेट्स कुछ और ही पढ़ी होंगी G S T R one की, और यहाँ पे आपको G S T R one, G S T R three B दोनों की ही रिटर्न की डेट्स कुछ और ही देखने को मिल रही है। ये डिफरेंस क्यों निकल के आ रहा है? आपको प्रैक्टिकली जो भी क्लासेस में चीज़ें पढ़ाई जाती हैं उनमें कोविड की रिलैक्सेशन कंसिडर नहीं करी जाती, लेकिन ये छोटी मोटी रिलैक्सेशन हर महीने के लिए डिफरेंट निकल के आती है, जो कि पेपर में आपको पढ़ने की जरूरत नहीं होती। तो प्रैक्टिकली रिटर्न फाइल करने के टाइम पे आपको बता दिया जाएगा रिटर्न फाइल करने के प्रोसेस में ही कि इस वाली रिटर्न की आज के टाइम पे ड्यू डेट क्या है, नीचे वाली रिटर्न की ड्यू डेट क्या है, वगैरह वगैरह। तो वही चीज़ आपको यहाँ पे दिखाई जा रही है G S T R one, इसकी ट्वेंटी सिक्स जून ये ड्यू डेट है। मैंने आपको बता दिया आज की डेट क्या है, ट्वेंटी फिफ्थ जून, तो ये तो मैं टाइम पे फर्निश कर रहा हूँ। लेकिन अगर आप नीचे देखेंगे तो नीचे देख के तो ऐसा लगेगा कि G S T R three B वो भी मैं टाइम पे फर्निश कर रहा हूँ। क्यों? ड्यू डेट क्या निकल के आ रही है, ट्वेंटी जुलाई, और मैं फर्निश कहाँ पे कर रहा हूँ, ट्वेंटी फिफ्थ जून को फर्निश कर रहा हूँ। लेकिन ये जो ड्यू डेट है ये इस चीज़ के लिए आपको बताई गई है कि इस डेट तक लेट फीस नहीं लगाई जाएगी। क्या इंटरेस्ट लगाया जाएगा? इंटरेस्ट बिल्कुल लगाया जाएगा। कब से लगाया जाएगा? ट्वेंटियथ जून से लगाया जाएगा, ट्वेंटियथ जुलाई से नहीं लगाया जाएगा। और ये चीज़ मैं आपको कैसे बता रहा हूँ, नोटिफिकेशन से बता रहा हूँ। खैर, उन सब चीज़ों में भी आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। समझ आया हो जो भी मैंने बोला है तो बहुत बढ़िया, नहीं समझ आया है तो भी कोई दिक्कत नहीं है। जो मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ कि रिटर्न कैसे फर्निश करी जाती है उस पार्ट को देखिए। यहाँ पे देखिए आपको दो चीज़ें दिखाई जा रही हैं, प्रिपेयर या फिर प्रिपेयर ऑफलाइन। अब जब राइट वाला प्रिपेयर ऑफलाइन है तो लेफ्ट वाला क्या होगा, प्रिपेयर ऑनलाइन होता है वो। अब ऑनलाइन अगर आप प्रिपेयर पे क्लिक करते हैं तो इसमें होगा क्या, आप अपनी रिटर्न में जो भी इन्फॉर्मेशन को आपको पॉपुलेट करना होता है, अलग अलग टेबल्स के अंदर डालना होता है, सारा काम ऑनलाइन कर सकते हैं। रिटर्न ऑनलाइन बनाइएगा, ऑनलाइन ही सबमिट कर दीजिएगा, कुछ भी ऑफलाइन करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन सरकार ने बता रखा है अगर किसी भी टेबल में जहाँ पे भी आपको इन्फॉर्मेशन डालनी है, अगर 500 से ज़्यादा आइटम्स के रिस्पेक्ट में आपको इन्फॉर्मेशन अपलोड करनी है तो आपको काम ऑफलाइन ही करना पड़ेगा। ऑनलाइन सरकार इतनी सारी इन्फॉर्मेशन आपकी वेबसाइट पर स्टोर करके नहीं रख सकती जब भी आप रिटर्न फर्निश करते हैं तब तक। तो 500 से ज़्यादा एंट्रीज हैं, ऑफलाइन काम करिएगा, टूल को, यूटिलिटी को डाउनलोड कर लीजिएगा, सारी इन्फॉर्मेशन वहाँ पे पॉपुलेट करिएगा और फाइल बनाने के बाद फाइल एक बार में अपलोड करिएगा जो भी रिटर्न वाली फाइल होगी। लेकिन छोटी मोटी एंट्रीज हैं, ऑनलाइन आप काम कर सकते हैं। तो मैं आपको ऑनलाइन फर्निश करके दिखाता हूँ, ये सीख जाएंगे तो ऑफलाइन करने में आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली। देखिए ये आपको टेबल्स देखने को मिल रही है। मैंने आपको बताया था ना क्लास के अंदर मल्टीपल टेबल्स होती हैं और अलग अलग टेबल के अंदर अलग अलग इन्फॉर्मेशन आपको डालनी पड़ती है। दिमाग में आना चाहिए कि अलग अलग टेबल्स क्यों बनाई गई हैं। मेरे जितने भी आउटवर्ड सप्लाईज हैं एक बार में पूछ लो सारे के सारे, इनवर्ड सप्लाईज जितने भी हैं एक बार में पूछ लो, जहाँ पे मैं आईटीसी लेना चाहता हूँ। अलग अलग टेबल बनाने की ज़रूरत क्या पड़ी? अलग अलग टेबल इसलिए बनाई गई है क्योंकि अलग अलग सप्लाईज के रिस्पेक्ट में सरकार को अलग अलग इन्फॉर्मेशन चाहिए, जिसके पीछे लॉजिक भी है कि कहाँ पे कौन सी इन्फॉर्मेशन मांगी जा रही है। और वही चीज़ मैं आपको प्रैक्टिकली दिखाना चाह रहा हूँ, बिकॉज ये चीज़ थ्योरेटिकली आपको कभी भी नहीं मिलेगी आईसीएआई के स्टडी मैट में या फिर किसी भी स्टडी मैट में। ये चीज़ प्रैक्टिकली देख के आप सीख सकते हैं, तो उसको देखिए और सीखिए। देखिए अभी मैं खोलने वाला हूँ ये वाली टेबल को, जो कि है table four A, four B, four C, six B and six C. यहाँ पे होता क्या है, बी टू बी सप्लाईज आपके जितने भी हैं, यानी कि बिजनेस टू बिजनेस सप्लाईज, सामने वाली एंटिटी जो है वो भी अगर रजिस्टर्ड होगी, यानी कि आईटीसी लेने वाली होगी, तो ऐसे जो भी सप्लाईज होंगे वो सारे के सारे मुझे यहाँ पे रिपोर्ट करने होते हैं, चाहे इंटर स्टेट हो चाहे इंट्रा स्टेट हो। ये देखिए अभी तक मई मंथ के लिए रिटर्न के अंदर कोई भी चीज़ पॉपुलेट नहीं करी गई है, डेटा फीड नहीं करा गया है, विच इज़ वाई आपको यहाँ पे अभी तक कोई भी रिकॉर्ड नहीं दिख रहा। लेकिन बॉटम राइट पे आपको ऐड डिटेल्स दिख रहा होगा, उस पर मैं जैसे ही क्लिक करूंगा मैं पहले इनवॉइस के रिस्पेक्ट में इन्फॉर्मेशन यहाँ पे अपलोड कर सकता हूँ।
जैसे कि आपसे पूछा जा रहा है क्या ये डीम्ड एक्सपोर्ट है, क्या ये एस ई जेड सप्लाई है जहाँ पे आप पहले पेमेंट करने वाले हैं टैक्स की, बाद में आपको रिफंड मिल जाएगा। ये सारी चीज़ें वैसे आपको नहीं पता होंगी, सी ए फाइनल लेवल पे आपकी कवर होती हैं। तो मैं आपको वही चीज़ें बताता हूँ जो कि आपकी इंटर लेवल पे कवर हो गई होगी। देखिए, अगर ये रिवर्स चार्ज वाला सप्लाई है जिस पे रिवर्स चार्ज में रिसिपिएंट को टैक्स पे करना पड़ेगा तो मुझे इसको टिक कर देना चाहिए, नहीं है तो इसको टिक मत करिएगा। नेक्स्ट चीज़ आपको समझ आ जाएगी ये वाली, रिसीवर का जीएसटी नंबर या फिर उसका यूनिक आइडेंटिटी नंबर वो मांगा जा रहा है। क्यों मांगा जा रहा है? क्योंकि रिसीवर के जीएसटी नंबर के साथ ये जितना भी इनपुट टैक्स आपने उससे कलेक्ट करके सरकार को पे करा होगा इस वाली ट्रांजैक्शन पे, वो उसके जीएसटी नंबर से मैप करना पड़ेगा ताकि उसकी जीएसटी या टू ए या फिर टू बी के अंदर रिफ्लेक्ट कर जाए और वो इसका आईटीसी ले पाए। तो इसलिए इंपॉर्टेंट है उसका जीएसटी नंबर या फिर यूआईएन, वो आपको बताना पड़ेगा। यूआईएन किस केस में जब भी उसको रिफंड मिलना होता है, ये इंटरनेशनल बॉडीज़ के लिए होता है, मैंने आपको क्लास में बताया था ना। तो एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे मैं एक डालने वाला हूँ, ये देखिए रैंडम बेसिस पे मैं एक डाल रहा हूँ नंबर ताकि आपको पता चले ये प्रोसेस होता कैसे है। ये देखिए, ये मैंने जैसे ही पंच इन करा है इसके बाद रिसीवर का जो नाम है ये मुझे डालना पड़ा नहीं, उन्होंने ऑटोमेटिकली अपने बैकएंड से देख लिया कि ये जीएसटी नंबर किस इंसान को बिलोंग करता है और यहाँ पे नाम आ गया है 197 कम्युनिकेशन लिमिटेड। किसका नाम है? पेटीएम की बैकएंड ऑर्गेनाइजेशन का नाम है। अब यहाँ पे इनवॉइस का नंबर मुझे डालना होगा, हाइपोथेटिकली कुछ भी मान लेते हैं, इसका नंबर मान के चलते हैं आई एन वी, ये नंबर है, ये मान के चलिए। ठीक है जी, इनवॉइस की डेट डाल दीजिएगा। फिर लेटेस्ट से ये इनवॉइस इशू करा गया था ट्वेल्थ ऑफ मई 2021 को। उसके बाद प्लेस ऑफ सप्लाई देखिए, इन्होंने खुद से ही पकड़ लिया है, यूपी पकड़ लिया है। कैसे? क्योंकि ये वाला जो जीएसटी नंबर है ये यूपी स्टेट के अंदर लिया गया होगा, तो ये मान के चलते हैं सप्लाई आपकी प्लेस ऑफ सप्लाई जो निकल के आ रही है वो उसी स्टेट की निकल के आ रही है जहाँ पे आपका रेसिपेंट है। लेकिन अगर आप कहते हैं प्लेस ऑफ सप्लाई वो नहीं है, जो कि हर केस में होने भी नहीं वाला, प्लेस ऑफ सप्लाई डिफरेंट निकल के आ सकती है रिसिपिएंट की लोकेशन से, तो अगर आप खुद से कहते हैं वो डिफरेंट निकल के आ रही है, आपके पास ऑप्शन है, आप चूज करके बता सकते हैं कौन सी स्टेट में प्लेस ऑफ सप्लाई निकल के आ रहा है। क्यों बताने की ज़रूरत है? इसलिए बताने की ज़रूरत है बिकॉज जो भी स्टेट के अंदर प्लेस ऑफ सप्लाई लाई करेगी आधा जीएसटी उस स्टेट को मिलने वाला है, तो वो भी आपको यहाँ पे बताना पड़ेगा। और उसके बाद इनवॉइस की जो भी वैल्यू है इंक्लूडिंग टैक्सेस वो आप बता देंगे। लेटेस्ट से बीस हज़ार रुपये का इनवॉइस था और उस पर बारह परसेंट आपका जीएसटी लग गया है, तो बारह परसेंट के हिसाब से ट्वेंटी फोर हंड्रेड रुपीज़ वहाँ पे ऐड हो जाएंगे। तो यहाँ पे मैं डाल दूंगा ट्वेंटी टू फोर हंड्रेड। ये तो हो गया मेरा टोटल इनवॉइस वैल्यू मैंने लिख दी है ट्वेंटी टू फोर हंड्रेड की। और यहाँ पे आपको डालनी होती है आइटम वाइज डिटेल्स, यानी कि इनवॉइस में हो सकता है मल्टीपल आइटम्स हो, अलग अलग आइटम पे अलग अलग जीएसटी रेट लग रहा हो। तो अगर अलग अलग आइटम्स हैं, हर एक की जो भी टैक्सेबल वैल्यू है सेक्शन नंबर 15 के तहत वैल्यू ऑफ सप्लाई, वो वैल्यू आपको यहाँ पे इंडिकेट करनी पड़ेगी विद रिस्पेक्टिव रेट, उस रेट के साथ में जो भी रेट उस वाले सप्लाई पे लग रहा है। तो एक इनवॉइस में टोटल वैल्यू इंक्लूडिंग टैक्सेस जो भी आ रही है ऊपर बता दीजिए टोटल इनवॉइस वैल्यू में, एंड नीचे बाइफर्केशन आपको देनी होगी। अभी मैंने आपको क्या बताया था, बीस हज़ार का एक ही सप्लाई था जिस पे बारह परसेंट का रेट लग रहा था। तो वही चीज़ यहाँ पे मैं पंच इन करूंगा और जैसे ही पंच इन करूंगा आगे टैक्स ऑटोमेटिकली खुद से आ जाएगा।
ये देखिए बीस हज़ार रुपये मैंने यहाँ पे डाले, यहाँ पे चौबीस सौ रुपये आ गए हैं कहाँ पे, आईजीएसटी वाले कॉलम में। और आईजीएसटी ऑटोमेटिकली इसने क्यों पकड़ लिया, सीजीएसटी प्लस एसजीएसटी वो क्यों नहीं पकड़ा, क्योंकि यहाँ पे उसको दिख रहा है इंटर स्टेट सप्लाई है। क्यों, हमारी ऑर्गेनाइजेशन दिल्ली में रजिस्टर्ड है। तो ये चीज़ जैसे ही मैंने कर दी है, अब मैं सेव पे क्लिक करूंगा, पहला इनवॉइस मेरा यहाँ पे अपलोड हो गया है। जो भी अपलोडिंग करनी है इनवॉइस वाइज करनी होगी, मैं मल्टीपल इनवॉइसेस को कंसोलिडेट नहीं कर सकता। क्यों, हर इनवॉइस में जो भी सामने रिसिपिएंट एंटिटी होगी उसको आईटीसी मिलने वाला है, तो मल्टीपल GST नंबर के अगेंस्ट एक सिंगल रिपोर्टिंग मैं नहीं कर सकता हूँ। तो ये तो हो गया पहला प्रोसेस। मैंने आपको पहली टेबल में एक सैंपल इनवॉइस डाल के दिखाया है, ये एक्चुअल इनवॉइस नहीं है, ये यहाँ पे अपलोड कर दिया गया है बस आपकी अंडरस्टैंडिंग बढ़ाने के लिए। जो भी हमारा एक्चुअल डेटा होगा वो बाद में हम अपलोड कर देंगे और उसके बाद GSTR 1 फर्निश कर देंगे, लेकिन प्रोसेस आपको समझ आ जाएगा हमारी खुद की रिटर्न से। अब देखिए सेकंड टेबल पे आते हैं, टेबल नंबर 5A 5B। यहाँ पे आपको क्या देखने को मिल रहा है, B to C large invoices. अब ये अगेन क्लास के प्रोविजन को याद करिए, मैंने आपको एक और जगह बताई थी जहां पे आपको इनवॉइस वाइज रिपोर्टिंग करनी होती थी। कौन सी जगह थी? अगर आपने बी टू बी सप्लाईज करे हैं, इंटर स्टेट करे हों, इंट्रा स्टेट करे हों, किसी भी वैल्यू के करे हों, इस केस में तो हमेशा ही आपको इनवॉइस वाइज हर इनवॉइस के लिए अलग से रिपोर्टिंग करनी होती है। कैसे करनी होती है प्रैक्टिकली मैंने आपको करके दिखा दी। लेकिन अगर आपने ये वाले सप्लाईज नहीं भी करे होते, रजिस्टर्ड इंसान को सप्लाई नहीं भी करा है, तो भी एक केस में सरकार कहती है आप इनवॉइस वाइज डिटेल्स बताइएगा। कौन से केस में? जब भी आपने बी टू सी सप्लाई करा होता है, यानी कि अनरजिस्टर्ड इंसान को करा होता है, इंटर स्टेट सप्लाई करा होता है, प्लस वैल्यू कितनी निकल के आ रही होती है उस सप्लाई की, ढाई लाख से ज़्यादा की निकल के आ रही होती है। ये तीनों कंडीशन सेटिस्फाई होते ही अगेन सरकार कहती है इंटर स्टेट सप्लाई हुआ है, अच्छी खासी वैल्यू का हुआ है, यानी कि लार्ज इनवॉइसेस हैं, बड़े इनवॉइसेस हैं वैल्यू वाइज, तो यहाँ पे भी आपको इनवॉइस वाइज रिपोर्टिंग करनी है। खोला मैंने उस वाली टाइल को, अब देखिए क्या क्या इन्फॉर्मेशन मांगी जा रही है। यहाँ देखिए कोई भी इन्फॉर्मेशन नहीं है क्योंकि अभी तक अपलोड नहीं करी गई है। ऐड डिटेल्स पे क्लिक करिए। अब आपसे वो ही चीज़ें पूछी जाएंगी जो भी पहले पूछी जा रही थी, लेकिन थोड़े डिफरेंट तरीके से। कुछ कम मांगा जाएगा, कुछ ज़्यादा मांगा जाएगा। क्या कम मांगा जा रहा है नोटिस करने की कोशिश करिए। सामने वाली रिसिपिएंट एंटिटी का GST नंबर या फिर यूआईएन मुझसे नहीं मांगा जा रहा। क्यों नहीं मांगा जा रहा? वो अनरजिस्टर्ड है, आईटीसी ले ही नहीं सकती, तो ऑफकोर्स आपसे वो इन्फॉर्मेशन मांगी जाएगी क्या? नहीं। लेकिन पिछली टेबल की बात करेंगे तो पिछली टेबल में वो इन्फॉर्मेशन मैंडेटरी थी, उसको डाले बिना मैं आगे बढ़ ही नहीं सकता था। यहाँ पे वो चीज़ मांगी नहीं गई है क्योंकि ऑफकोर्स वो चीज़ सेंस बनाती ही नहीं है। जब सामने वाला रजिस्टर्ड ही नहीं है उसका GST नंबर होगा कैसे? जो जो चीज़ें मैटर करती हैं वो आपसे मांगी गई हैं। पीओएस डालिए, यानी कि प्लेस ऑफ सप्लाई जो भी स्टेट है। इनवॉइस नंबर डालिए, क्यों? इनवॉइस वाइज यहाँ पे भी आपको बताना पड़ेगा क्योंकि वैल्यू अच्छी खासी निकल के आ रही है। लेटेस्ट से तीन लाख रुपए में डाल देता हूँ यहाँ पे। ओके, इनवॉइस नंबर में डाल दिया मैंने इनवॉइस अमाउंट को गलती से। I N V, लेटेस्ट से I N V three eight zero nine. अजीब सा फॉर्मेट है लेकिन समझ गए होंगे आप आइडिया क्या है। इनवॉइस नंबर डाल दीजिएगा, उसके बाद इनवॉइस की डेट डालिए। डेट के लिए आपको यहाँ पर ड्रॉप डाउन मेन्यू मिलता है, इसमें लेटेस्ट से मैं ट्वेंटी में चूज़ कर लेता हूँ।
उसके बाद देखिए आपसे ही नहीं पूछा गया सप्लाई किस टाइप का है, इंटर स्टेट है या फिर इंट्रा स्टेट है। खुद से उन्होंने डाल दिया है इंटर स्टेट। क्यों? अगर इंट्रा स्टेट सप्लाई है तो उस केस में आपको इस वाली टेबल के अंदर आना ही नहीं था। इंट्रा स्टेट सप्लाई अगर आपने करा है, किसी अनरजिस्टर्ड एंटिटी को करा है, आपको इस टेबल में घुसने की जरूरत नहीं है। उस केस में आपको टेबल नंबर सेवन में जाना होता है। टेबल नंबर सेवन कैसी दिखती है, क्या मांगती है, सब कुछ मैं आपको नीचे दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पे आपकी कंडीशन क्या थी, इंटर स्टेट सप्लाई था, बी टू सी सप्लाई था, प्लस ढाई लाख से ज़्यादा की वैल्यू थी, इसलिए आप यहाँ पे आए थे। और मैंडेटरी क्या है, इंटर स्टेट होना चाहिए, विच इज़ वाई वो चीज़ आप चेंज कर भी नहीं सकते करना चाहें तो। नेक्स्ट देखिए आपसे पूछा गया कि टोटल इनवॉइस वैल्यू क्या है, यानी कि वो वैल्यू ऑफ सप्लाई जो भी आपके सेक्शन नंबर फिफ्टीन के तहत निकल के आती है, एडेड विद द टैक्सेस जो भी आपको लगाने पड़ेंगे इस ट्रांजैक्शन पे, सब कुछ मिला के टोटल इनवॉइस वैल्यू क्या है। लेटेस्ट से यहाँ पे मैं डाल देता हूँ थ्री लाख थर्टी सिक्स थाउजेंड। कैसे, तीन लाख रुपए का सप्लाई और उसके ऊपर बारह परसेंट का जीएसटी। तो मुझे नीचे क्या करना पड़ेगा, वही जो कि हमने पहली टेबल्स के अंदर करा था कि आपको यहाँ पे टैक्सेबल वैल्यू जो भी रेट के कॉरस्पॉन्डिंग आपने सप्लाई करा था वो सप्लाई आपको यहाँ पे बताना पड़ेगा। तो तीन लाख रुपए यहाँ पे मैं डालने वाला हूँ, बस थर्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ ऑटोमेटिकली इसने पॉपुलेट कर लिया है। अब ये करने के बाद क्या करना है, बस सेव कर देना है ताकि ये वाला इनवॉइस आगे चले जाए। और ऐसे ही आपके बाकी इनवॉइसेस भी हैं B to C large invoices, तो उनके रिस्पेक्ट में दोबारा आपको ऐड डिटेल्स कर करके हर इनवॉइस की इन्फॉर्मेशन को अपलोड करना पड़ेगा। अब ये प्रोसेस होने के बाद बाहर जाइएगा और बाहर आने के बाद आपको क्या करना है, आगे वाली टेबल्स को चेक करना है। देखिए नेक्स्ट टेबल के अंदर आपको क्या बताया जा रहा है, इसी पीरियड के अंदर मई मंथ के अंदर आपने कोई भी क्रेडिट नोट्स या फिर डेबिट नोट्स इशू करे हैं क्या टू एनी रजिस्टर्ड पर्सन, यानी कि सामने वाले इंसान या तो आईटीसी रिवर्स करेगा या फिर आईटीसी लेने वाला है अगर डेबिट नोट इशू करा होगा तो। तो जो भी क्रेडिट नोट डेबिट नोट आपने इस पीरियड में इशू करे हैं उनके रिस्पेक्ट में इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे देनी पड़ेगी। एंड अगेन सोच के देखिए, यहाँ पर सामने वाले इंसान का जीएसटी नंबर मांगा जाएगा या फिर नहीं मांगा जाएगा? बिल्कुल मांगा जाएगा। क्यों? सामने वाली एंटिटी रजिस्टर्ड है तो यहाँ पे टैक्स इंप्लीकेशंस निकल के आएंगी उसके लिए भी। ठीक है जी, यहाँ पे खोलने की जरूरत नहीं, आप खोल के देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं, आपको पता होगा, आइडिया होगा कि कैसी इन्फॉर्मेशन मांगी जाएगी। नेक्स्ट चीज़ देखिए, नेक्स्ट टेबल में आपसे पूछा जा रहा है कौन से क्रेडिट नोट डेबिट नोट हैं जो कि आपने अनरजिस्टर्ड इंसान को इशू करे हैं। और यहाँ पे कौन से क्रेडिट नोट डेबिट नोट की बात करी जा रही है, स्पेसिफिकली लिख के नहीं बताया गया, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ पे भी B to C large invoices की बात करी जा रही है, लार्ज क्रेडिट नोट्स की बात करी जा रही है, यानी कि इंटर स्टेट सप्लाई प्लस ढाई लाख से ज़्यादा का अगर उसके रिस्पेक्ट में आपने कोई भी credit note debit note issue करे हैं तब जाके जो भी अनरजिस्टर्ड इंसान को आपने ये वाले डॉक्यूमेंट इशू करे होंगे वो आपको यहाँ पे डिक्लेयर करने होते हैं। तो दिमाग में आएगा कि जो भी बड़े क्रेडिट नोट डेबिट नोट नहीं होते हैं, छोटे होते हैं, उनके रिस्पेक्ट में रिपोर्टिंग कहाँ पे करी जाती है, टेबल नंबर सेवन में करी जाती है। यहाँ पे आप जो भी अपलोडिंग करते हैं that is net of credit notes and the debit notes जो भी ऊपर स्पेसिफिकली कवर नहीं हुए थे। तो नीचे आ जाएंगे, अब एक एक करके धीरे धीरे आगे बढ़िए। नेक्स्ट देखिए, ये वाला इंटरेस्टिंग पार्ट है, table number six A, it talks about export invoices. अब आपके दिमाग में आना चाहिए, हमने जब ये टेबल्स देखी थी, table number four A, four B, four C वगैरह वगैरह, यहाँ पे भी तो एक ऑप्शन था डीम्ड एक्सपोर्ट का या फिर एस ई जेड सप्लाईज का।
तो वहाँ पे भी आपने कुछ टाइप के zero rated supplies and deemed exports उनको कवर कर लिया था, जिन पे जीएसटी नहीं आता है या फिर पहले आप पे कर देते हैं, बाद में रिफंड के तरीके से ले लेते हैं। तो एक्सपोर्ट्स को यहाँ पे दिखाना है या फिर यहाँ पे दिखाना है, दिमाग में डाउट आना चाहिए। लेकिन ये जो डाउट है ना, बहुत ज़्यादा आपका वैलिड नहीं होने वाला एक रीज़न की वजह से। क्यों? जब भी आप खोल के देखेंगे कि इन्फॉर्मेशन आपसे मांगी क्या जा रही है, आपको समझ आ जाएगा कि यहाँ पे क्या पूछा जा रहा है और वहाँ पे क्या पूछा जा रहा है। देखिए, जैसे ही मैं ऐड डिटेल्स पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे आपको देखने को क्या मिलेगा, यहाँ पे आपसे सामने वाली एंटिटी का जीएसटी नंबर नहीं पूछा जा रहा है और वहाँ पे पूछा जा रहा था टेबल नंबर 4A 4B वगैरह वगैरह। वहाँ पे क्यों? डीम्ड एक्सपोर्ट्स के केस में या फिर एसईजेड को जब भी आपने सप्लाई करा होता है तो सामने वाली जो भी एंटिटी होती है वो जीएसटी का रिफंड लेती है। और ऐसा क्यों हो पाता है? क्योंकि सामने वाली एंटिटी वो भी इंडिया की ही एंटिटी होती है, बस उसके पास जो भी इनवर्ड सप्लाई आया था उसको ये वाला बेनिफिट दे दिया जाता है कि उसको भी एक्सपोर्ट मान लिया जाता है in the eyes of law. तो सामने वाली एंटिटी उसके पास जीएसटी नंबर होने वाला है, जिसको यूटिलाइज करके वो क्या करेगी, जितना भी उसने जीएसटी पे करा होगा इनवर्ड सप्लाई पे उसका रिफंड लेने वाली है। तो सामने वाली एंटिटी का जीएसटी नंबर आपको डालना पड़ता है। लेकिन एक्चुअली जब भी आपने एक्सपोर्ट करा होगा, डीम्ड एक्सपोर्ट की बात नहीं हो रही, एक्चुअली जब भी एक्सपोर्ट करा होगा सामने वाली एंटिटी जो भी इंडिया के बाहर है, क्या उसके पास उसका जीएसटी नंबर होगा? इंडिया के बाहर का जीएसटी नंबर नहीं होने वाला। तो उसका जीएसटी नंबर डाल के आप करेंगे क्या यहाँ पे? तो यहाँ पर सरकार क्या कहती है, आप अपने डॉक्यूमेंट की डिटेल्स दीजिए। सारी की सारी डिटेल्स आपको यहाँ पे इनवॉइस वाइज देनी पड़ेगी ताकि हमें पता रहे किस इनवॉइस पे कितना टैक्स आपने पे करा है जो कि हमें आपको रिफंड करना होगा, और किस तरीके से आप करना चाहते हैं पेमेंट। अगर आप करना चाहते हैं पेमेंट और उसके बाद रिफंड लेना चाहते हैं तो यहाँ पे मार्क करिएगा विद पेमेंट ऑफ टैक्स। और अगर आपने लेटर ऑफ अंडरटेकिंग ले रखी होती है सरकार से, जहाँ पे आपको राइट मिल जाता है कि आप एक्सपोर्ट कर सकते हैं, ये प्रोसेस में पढ़ने की जरूरत नहीं है कि पहले जीएसटी पे करो बाद में रिफंड मिलेगा। तो आप ये मार्क कर सकते हैं कि मैं without payment of tax export करने वाला हूँ, मेरे पास एलयूटी है यानी कि लेटर ऑफ अंडरटेकिंग है। अभी कॉन्सेप्ट अगेन सीए इंटर लेवल के स्टूडेंट्स को समझ नहीं आएगा, सीए फाइनल में आपको पढ़ाया जाता है, बट स्टिल मैंने आपको बता दिया क्योंकि ऑप्शन देखने को मिल रही थी। तो चलिए मान के चलते हैं मैं पेमेंट ऑफ टैक्स उसके साथ करने वाला हूं, तो ये सारी की सारी ऑप्शन होने वाली है। नीचे आपको डेटा फिल करना पड़ेगा, लेकिन अगर आप करते हैं विदाउट पेमेंट ऑफ टैक्स तो नीचे आपका डेटा एज सच नहीं निकल के आएगा। कौन सा वाला? टैक्स वाला। टैक्सेबल वैल्यू तो पूछ ली जाएगी, लेकिन टैक्स देखिए उसको पूरे एरिया को ग्रे आउट कर रखा है और ग्रे आउट ही करके रखेंगे क्योंकि यहाँ पे टैक्स आने ही नहीं वाला, आप पेमेंट नहीं करने वाले हैं टैक्स की, सीधा एक्सपोर्ट करेंगे। तो खैर छोटा सा डिफरेंस मैंने आपको यहाँ पे भी दिखा दिया। यहाँ पे भी आपको इनवॉइस वाइज सारी की सारी डिटेल्स डालनी पड़ेंगी और वो डिटेल्स डालने के बाद अगर आपने without payment of tax export करा है तो, तो रिफंड वाला प्रोसेस ही नहीं आता। अगर पेमेंट ऑफ टैक्स के बाद आपने एक्सपोर्ट करा था तो रिफंड के लिए अलग से आपको अप्लाई करना पड़ता है। कैसे करते हैं अप्लाई वो भी किसी दिन मैं आपको दिखा दूंगा। तो चलिए अभी के लिए मैं इसको सेव कर देता हूँ इन्फॉर्मेशन को फिल इन करके, या फिर चलिए रहने दीजिए, आपको सारी चीज़ें समझ आ ही रही हैं। इनवॉइस का नंबर डालना है, इनवॉइस की डेट डालनी है, port code, shipping bill number, bill of export number, ये कुछ डॉक्यूमेंट्स होते हैं जो कि आपको एक्सपोर्ट के टाइम पे मिलते हैं। उन डॉक्यूमेंट्स का नंबर भी आपको मेंशन करना पड़ेगा और वो डॉक्यूमेंट कब इशू करा गया था उसकी डेट भी डालनी पड़ेगी। देन टोटल इनवॉइस वैल्यू यानी कि टैक्सेस इंक्लूड करके जो भी वैल्यू है वो बताइएगा। सप्लाई हमेशा ही इंटरस्टेट होने वाला है जब भी आप एक्सपोर्ट करते हैं। और यहाँ पे जीएसटी पेमेंट आप कैसे करने वाले हैं, पेमेंट करने वाले हैं या फिर एलयूटी के बेसिस पे आप पेमेंट करे बिना एक्सपोर्ट करने वाले हैं, वो चीज़ आपको मेंशन करनी पड़ती है। नीचे डेटा को पॉपुलेट कर दीजिएगा कि इनवॉइस में कितने का सप्लाई करा गया है, सेव करिएगा एंड देन आगे बढ़िएगा। मैंने सेव नहीं करा है क्योंकि डेटा को हमने पॉपुलेट नहीं करा था।
नेक्स्ट टेबल देखिए, टेबल नंबर नाइन ए। मैंने आपको बताया था ना क्लास के अंदर, टेबल नंबर नाइन से आपकी अमेंडमेंट चालू हो जाती है। नाइन ए, नाइन ए तीनों जगह पे आपको नाइन ए दिख रही है, अलग अलग इन्फॉर्मेशन कैप्चर करने वाली है। उसके बाद नाइन सी दिख रही है एंड फाइनली नाइन सी एक और तरीके से आपको दिख रही है। यहाँ पे अमेंडमेंट की बात करी जाती है। क्यों बात करी जाती है? एक बार मैंने रिटर्न को फर्निश कर दिया, मान लीजिए यहाँ पे जो भी मैंने डेटा डाला था उसमें कोई ना कोई गलती मुझे पता चल जाती है कि कोई ना कोई गलती थी, क्या मैं उसको चेंज कर सकता हूँ? बिल्कुल कर सकता हूँ। क्यों कर सकता हूँ? क्योंकि अभी तक रिटर्न को फर्निश नहीं करा गया है। एक बार मैंने सबमिट कर दिया रिटर्न को, तो इस रिटर्न में जितना भी मैंने डेटा सरकार को दिया होगा उसको चेंज नहीं करा जा सकता, इसी रिटर्न को चेंज करके, इसी रिटर्न को अमेंड करके। अमेंडमेंट का प्रोसेस इनकम टैक्स में होता है, जीएसटी में नहीं होता है। जीएसटी में क्या होता है? जीएसटी में अगर आप अमेंडमेंट करना चाहते हैं पुरानी किसी भी रिटर्न की, तो पुरानी रिटर्न को नहीं खोला जा सकता। जिस भी साल में, जिस भी मंथ के अंदर आपको रियलाइजेशन होती है कि पुरानी किसी भी रिटर्न में आपने गलती कर दी थी, उस मंथ की जो भी रिटर्न होगी उसकी अमेंडमेंट टेबल को यूटिलाइज करके बता दीजिएगा कि पुरानी किस रिटर्न में क्या गलती करी थी और उसको आप कैसे चेंज करना चाहते हैं। तो जैसे ही आप इनमें से किसी भी टेबल्स को खोलेंगे, मान लीजिए आप ये वाली अमेंडमेंट टेबल खोलते हैं कि भाई साहब मैंने बी टू बी इनवॉइसेस जो भी टेबल नंबर फोर ए, फोर बी वगैरह वगैरह इस टेबल के अंदर मैंने पॉपुलेट करे थे, उनमें पुराने पीरियड में कोई ना कोई गलती कर दी थी, अमाउंट गलत डाल दिया था, टैक्स गलत डाल दिया था वगैरह वगैरह। तो आप इसको ओपन करेंगे, वो आपसे क्या पूछेगा? वो पूछेगा भाई साहब इनवॉइस नंबर बताइए और फाइनेंशियल ईयर बताइए जिस भी फाइनेंशियल ईयर में आपने ये वाला इनवॉइस फर्निश करा था। इनवॉइस नंबर जैसे ही बताएंगे और उसके बाद अमेंड पे क्लिक करेंगे कि इसको अमेंड करना चाहते हैं, तो जो भी इन्फॉर्मेशन उनके पास होगी उस इनवॉइस के रिस्पेक्ट में वो पॉपुलेट करके आपको दिखा दी जाएगी और उसमें आप जो भी चेंजेस करना चाहते हैं कर सकते हैं। सिमिलर तरीके से मान लीजिए बी टू बी इनवॉइसेस, यहाँ पे आपने कोई भी गड़बड़ नहीं करी थी, आपने गड़बड़ कहाँ पे करी थी? B to C large invoices, उसमें गड़बड़ कर दी थी, जो कि हमारी नेक्स्ट टेबल निकल के आई थी, तो उसकी भी अमेंडमेंट करी जा सकती है। लेकिन अगर मेन टेबल आपकी डिफरेंट है तो अमेंडमेंट की टेबल भी डिफरेंट होने वाली है। इसके लिए अलग अमेंडमेंट टेबल है, इसके लिए अलग है, इसके लिए अलग है, इसके लिए अलग है, सबके लिए अलग है। तो वही चीज़ आपको यहाँ पे देखने को मिल रही है। बी टू सी लार्ज यहाँ पे अमेंड कर सकते हैं, एक्सपोर्ट इनवॉइसेस में गलती कर दी थी यहाँ पे अमेंड करिए, क्रेडिट नोट डेबिट नोट यहाँ पे अमेंड करिए, and finally credit note debit note अगर अनरजिस्टर्ड लोगों को दिए गए थे B to C large invoices वाले केस में, तो यहाँ पे अमेंड करिए। अब उसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट केस में, which is B to C supplies. इनके बारे में अभी तक बात नहीं करी गई। आपके दिमाग में आएगा बी टू सी सप्लाईज हमारे ऊपर कवर हो तो गए थे, यहाँ पे बिल्कुल कवर हो गए थे, लेकिन यहाँ पे जो कवर हुए थे वो लार्ज इनवॉइसेस थे, इंटर स्टेट प्लस ढाई लाख से ज़्यादा की वैल्यू वाले। व्हाट अबाउट दोज इनवॉइसेस जो भी अनरजिस्टर्ड इंसान को मैंने इशू करे थे, ढाई लाख रुपए से ज़्यादा के नहीं निकल के आ रहे थे, ढाई लाख तक के निकल के आ रहे थे, या फिर इंट्रा स्टेट निकल के आ रहे थे, उनके रिस्पेक्ट में भी तो इन्फॉर्मेशन देनी होगी। बिल्कुल देनी होती है, लेकिन उनके रिस्पेक्ट में आप कंसोलिडेशन कर सकते हैं, इनवॉइस वाइज डिटेल्स देने की ज़रूरत नहीं होती है। तो उनके रिस्पेक्ट में इन्फॉर्मेशन कैसे देनी होती है यहाँ पे देखते हैं। ये देखिए यहाँ पे आपको सब कुछ दिखाया जा रहा है। अब कंसोलिडेशन जब भी आप सोचते हैं ना, दिमाग में आता है सब कुछ एक बार में मिला के सरकार को दे दो इन्फॉर्मेशन की तरह। नहीं, ऐसा नहीं करा जा सकता। मई मंथ के अंदर मैंने जितने भी ऐसे वाले इनवॉइसेस इशू करे होंगे सबको मैं कंसोलिडेट करके एक बार में सरकार को नहीं दे सकता। कंसोलिडेशन करी जा सकती है, लेकिन कितनी हद तक करी जा सकती है ऐड डिटेल्स पे क्लिक करते ही आपको पता चल जाएगा। देखिए सरकार कहती है भाई साहब स्टेट वाइज इन्फॉर्मेशन तो हमें चाहिए ही, आप ये नहीं कर सकते कि आपने दिल्ली से महाराष्ट्र वाले स्टूडेंट्स को जो भी इनवॉइसेस इशू करे थे प्लस गुजरात वाले स्टूडेंट्स को जो भी इनवॉइसेस इशू करे थे दोनों को ही क्लब करके दिखा दें, वो नहीं चलने वाला। दोनों को अलग अलग दिखाना पड़ेगा। क्यों दोनों की क्लबिंग अलग क्यों करनी पड़ेगी? इसलिए करनी पड़ेगी क्योंकि जो भी महाराष्ट्र के रिस्पेक्ट में इनवॉइसेस इशू करे गए थे उनके रिस्पेक्ट में जो भी आधा जीएसटी होगा वो महाराष्ट्र गवर्नमेंट को मिलना चाहिए। ऐसे ही जो भी गुजरात के इनवॉइसेस थे उनका आधा जीएसटी गुजरात गवर्नमेंट को मिलना चाहिए। अगर दोनों को ही कंसोलिडेट करके मैंने सरकार को बता दिया तो सरकार को पता कैसे चलेगा जो भी जीएसटी मैं पे कर रहा हूँ आईजीएसटी, उसमें आधा पोर्शन कौन सी गवर्नमेंट को देना है। तो आप कंसोलिडेशन कर सकते हैं, लेकिन थियोरेटिकली ये चीज़ आपको नहीं पता होगी। प्रैक्टिकली मैं आपको दिखा रहा हूँ कि आपको प्लेस ऑफ सप्लाई जब भी डालना होता है तो प्लेस ऑफ सप्लाई के रिस्पेक्ट में ही कंसोलिडेशन करके आप रिपोर्टिंग करते हैं। यानी कि मैं सरकार को बताऊंगा अरुणाचल प्रदेश के मई मंथ के अंदर मैंने इतनी टैक्सेबल वैल्यू के सप्लाई कर दी है लेटर से पचास हज़ार के, और इस पचास हज़ार पे क्या जीएसटी रेट लगता है वो भी मुझे बताना पड़ेगा। लेटर से मैंने बोला है पाँच परसेंट के रेट पे टैक्स होने वाले पचास हज़ार के सप्लाई मैंने करे हैं अरुणाचल प्रदेश के, और ये जो सप्लाई है ये सारी की सारी इन्फॉर्मेशन डालने के बाद आईजीएसटी वो ऑटोमेटिकली कंप्यूट कर देगा। इसके बाद मुझे क्या करना है, सबमिट करना है। सबमिट करने के बाद क्या करना होगा, मान लीजिए अरुणाचल प्रदेश के लिए ही कोई और जीएसटी रेट पर टैक्स होने वाले सप्लाईज मैंने करे थे तो उनको अलग से कंसोलिडेट करके मुझे रिपोर्ट करना पड़ेगा अलग रेट पे। तो हर स्टेट के लिए एंड रेट के लिए ये कॉम्बिनेशन बन जाएगा। इस कॉम्बिनेशन में जितने भी इनवॉइसेस इशू करे गए होंगे सबको क्लब करके एक बार में आप दिखा सकते हैं। लेकिन अगर अलग अलग रेट हैं अलग अलग रिपोर्ट करना पड़ेगा, अलग अलग स्टेट्स हैं अलग अलग रिपोर्ट करना पड़ेगा। और दोनों के पीछे मैंने आपको रीजन बता दिया, अलग अलग रेट वाइज क्यों रिपोर्ट करना है, ताकि ऑटोमेटिकली सॉफ्टवेयर कैलकुलेट करके बता पाए कि कितना आईजीएसटी आप पे कर रहे हैं, कितना सीजीएसटी, एसजीएसटी वगैरह वगैरह आप पे कर रहे हैं और कितना टैक्स आपका निकल के आना चाहिए। दूसरी चीज़, स्टेट वाइज रिपोर्टिंग क्यों करनी है, ताकि किस स्टेट को कितना शेयर मिलना चाहिए जीएसटी में वो सरकार को पता रहे। ये चीज़ करने के बाद आप पूरे की पूरी टेबल नंबर सेवन इसको पॉपुलेट कर देंगे। और एक चीज़ याद रखिएगा, यहाँ पे जो भी हम रिपोर्टिंग कर रहे हैं इस रिपोर्टिंग में मान लीजिए किसी इंसान को मैंने चालीस हज़ार रुपये का इनवॉइस इशू करा था और उसके बाद मैंने बीस हज़ार रुपये का क्रेडिट नोट इशू कर दिया है, तो यहाँ पे मुझे वैल्यू कितनी दिखानी होगी, बस बीस हज़ार की दिखानी होगी, क्योंकि टेबल नंबर सेवन में जितना भी डेटा जाता है that goes net of credit and debit notes. तो जो भी टाइप के सप्लाईज यहाँ पे रिपोर्ट करे जाते हैं उन्हीं सप्लाईज के रिस्पेक्ट में जब भी क्रेडिट डेबिट नोट इशू करा जाता है नेट फिगर को ही आपको यहाँ पर रिपोर्ट करना होता है कंसोलिडेटेड बेसिस पे। अब इतना डिटेल में आपको लर्न होने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन स्टिल मैं आपको बता रहा हूँ क्योंकि अगर डिस्कशन कर रहे हैं तो तमीज़ से करते हैं। थोड़ा सा मैं आपको ऐसी चीज़ों के बारे में बताना चाहता हूँ जो कि थ्योरेटिकली आपको कभी भी पता नहीं चलेंगी किसी भी मॉड्यूल को पढ़ के। अभी और इंटरेस्टिंग चीज़ें निकल के आएंगी, देखते रहिए। देखिए आपको एक और चीज़ देखने को मिल रही होगी, हमने यहाँ पे डेटा पॉपुलेट करा था four A four B four C में, काफ़ी देर से यहाँ पे कोई भी वैल्यू नहीं निकल के आ रही थी, नीचे total value, total taxable value वगैरह वगैरह, अब एकदम से दिखने लग गई है। ऐसे क्यों हो रहा है? जैसे आप कोई भी डेटा पंच इन करते हैं एकदम से यहाँ पे रिफ्लेक्ट नहीं करता समरी की तरह, थोड़ा टाइम लग जाता है। थोड़ा टाइम हो गया है साइट के हिसाब से, इसीलिए अब वो दिखाने लग गए हैं डेटा को। तो इंस्टेंटली एकदम से काम नहीं होता, सरकार की साइट है वैसे ही काम करने वाली है।
चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे आपको table number eight A, eight B, eight C, eight D, ये किसके बारे में पूछ रहे हैं? निल रेटेड सप्लाईज इसके बारे में पूछ रहे हैं। और मजे की बात, सिर्फ इसके बारे में नहीं पूछते, ये आपसे एग्जेम्प्टेड सप्लाईज के बारे में भी पूछते हैं, नॉन टैक्सेबल सप्लाईज उनके बारे में भी पूछते हैं। देखिए कैसे इन्होंने तीन कॉलम्स बना रखे हैं, nil rated supplies, exempted supplies other than nil rated और non GST supplies. Other than क्यों लिखना पड़ा? जीएसटी एक्ट में मैंने आपको बताया था ना, एग्जेम्प्टेड के अंदर ये दोनों भी आ जाते हैं, नॉन टैक्सेबल, निल रेटेड, ये दोनों भी उसी के अंदर आ जाते हैं। तो बोल दिया, उसके अलावा बता दो नॉर्मली एग्जेम्प्टेड सप्लाईज कौन से वाले हैं, निल रेटेड कौन से हैं, नॉन टैक्सेबल कौन से हैं, नॉन जीएसटी सप्लाईज। तीनों आपको बताने पड़ेंगे और ऐसे बताने पड़ेंगे, intra state, inter state plus registered person, unregistered person. ये चार कॉम्बिनेशंस बना दिए हैं आपके और उनके रिस्पेक्ट में आपको बताना है कितने कितने का आपने सप्लाई करा है। दिमाग में आपके आना चाहिए, जब इन पे जीएसटी लगेगा ही नहीं तो सरकार फालतू में आपसे ये वाली एक्टिविटी क्यों करवा रही है कि ये वाले सप्लाईज भी आपसे पूछ रही है। ये एक्टिविटी फालतू नहीं है, समझने की कोशिश करिए क्यों। सरकार कहती है कि मान लीजिए मेरी बात करते हैं, मैंने सरकार को बताया है कि मेरी 1.2 करोड़ रुपीस की टैक्सेबल सप्लाई की टर्नओवर निकल के आई है इन द फाइनेंशियल ईयर 2021, और इसके साथ साथ मैंने सरकार को लेटर से बताया है कि मैंने 50 लाख रुपीस के एग्जेम्प्ट सप्लाईज कर दिए हैं। तो सरकार को ये इन्फॉर्मेशन क्यों चाहिए कि मैंने कितने के एग्जेम्प्ट सप्लाईज करे हैं, आपको अभी समझ आ जाएगा। मैंने आपको क्या बताया था, टैक्सेबल सप्लाईज 1.2 करोड़ के, एग्जेम्प्ट सप्लाईज 50 लाख रुपए के इन द फाइनेंशियल ईयर 2021। जैसे ही रिटर्न से सरकार को पता चल जाएगा कि मैंने 50 लाख के एग्जेम्प्ट सप्लाईज करे हैं, दोनों को सरकार मिलाएगी और मिला के उनको फिगर पता चल जाएगी एग्रीगेट टर्नओवर की। पढ़ी थी ना ये वाली टर्म हमने सेक्शन नंबर 2 के तहत। तो यहाँ पे सरकार को पता चल जाएगा फाइनेंशियल ईयर 2021 के अंदर मेरी एग्रीगेट टर्नओवर 1.7 करोड़ की रही है। As a result of which अगर मैं फाइनेंशियल ईयर 21-22 के अंदर कॉम्पोजिशन स्कीम लेने की कोशिश करूंगा, क्या मिल पाएगी? नहीं मिल पाएगी। क्यों नहीं मिल पाएगी? क्योंकि अगर मैं गुड्स की स्कीम के लिए भी एलिजिबल था तो 1.5 करोड़ की लिमिट हो सकती थी मैक्सिमम, और मैंने वो एक्सीड कर दी है एग्रीगेट टर्नओवर वाले तरीके से। और एग्रीगेट टर्नओवर निकालने के प्रोसेस में क्या ये तीनों चीज़ें भी कंसिडर करी जाती हैं? बिल्कुल करी जाती हैं। और उन्हीं को कंसिडर करने के लिए, आपकी एग्रीगेट टर्नओवर निकाल पाने के लिए सरकार ने बोला है आपको ये भी रिपोर्ट करनी पड़ेगी। इन पे जीएसटी नहीं लगाना चाहती सरकार, वो बस चेक करना चाहती है कि आपकी एग्रीगेट टर्नओवर कितनी निकल के आ रही है, ताकि उसकी जो भी इंप्लीकेशंस निकल के आती हैं जीएसटी एक्ट के तहत वो आपके केस में कंप्यूट करी जा सकें कि क्या क्या इंप्लीकेशंस हैं, टैक्स लाइबिलिटी आपकी कितनी होनी चाहिए, कौन सी चीज़ के लिए आप एलिजिबल हैं, किसके लिए एलिजिबल नहीं है। तो यहाँ पे वो रिपोर्ट करके आपको सेव करना होगा, फिर आगे बढ़ना होगा। पता चल रही हैं छोटी छोटी चीज़ें, लोग रिटर्न में फर्निश कर देते हैं डेटा को, लेकिन उसकी इंप्लीकेशंस उनको नहीं पता होती हैं। काफ़ी सारे लोग क्या सोचेंगे, यहाँ पे डेटा फर्निश करके होगा क्या, जीएसटी तो मुझे पे करना नहीं है इस पर, तो ये वाले डेटा को इग्नोर कर देता हूँ। यही डिफरेंस होता है एक चार्टर्ड अकाउंटेंट में और एक ऐसे इंसान में जिसको नॉलेज नहीं है, बस वो रिटर्न्स फर्निश कर रहा है। रिटर्न्स फर्निश करने के लिए कहीं पे भी नहीं लिखा कि चार्टर्ड अकाउंटेंट से ये वाला काम कर सकते हैं, कोई भी इंसान कर सकता है ये वाला काम। लेकिन जो भी इंसान नॉलेज के बिना ये वाला काम कर रहा होगा, ये छोटी छोटी चीज़ें उनको कभी भी नहीं पता होंगी। वो साल के 20, 30, 50 हज़ार रुपये कंसल्टेंसी के नाम पे बचा जाएंगे, लेकिन आगे जाके जितना वो टैक्स बचा सकते थे, कल को कोई भी असेसमेंट में पेनल्टीज, इंटरेस्ट वगैरह वगैरह पे करने से बच सकते थे, वो सारी चीज़ों से नहीं बच पाएंगे, क्योंकि नॉलेज के साथ उन्होंने रिटर्न्स नहीं फर्निश करी होंगी। जितना टैक्स बचाना चाहिए था, प्रॉपरली कंप्लायंस करनी चाहिए थी, वो चीज़ें ढंग से नहीं करी होंगी। चलिए आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट आपकी टेबल है टेबल नंबर 11 ए। यहाँ पे आपको बताना होता है एडवांसेस आपने क्या रिसीव करे हैं जिनके रिस्पेक्ट में रिसीट वाउचर आपने इशू करे होंगे। वहाँ पे मैंने आपको बताया भी था ना, एडवांस मिलने के टाइम पे अगर आपका टैक्स लग रहा होता है, जैसे कि सर्विसेज के केस में हमने देखा है, एडवांस मिलते ही आपको टैक्स पे करना पड़ता है, टॉस उसका यानी कि टाइम ऑफ सप्लाई वहीं पे निकल के आ जाता है। तो एडवांस मिलने के टाइम पे अगर वो सप्लाई कॉन्स्टिट्यूट कर गई है चीज़ और उसका टाइम ऑफ सप्लाई आ गया है, टैक्स आपको पे करना पड़ रहा है, तो आपको बताया क्या गया था, अगर आपको रेट नहीं पता चलता कि कल को एडवांस के अगेंस्ट कौन सी चीज़ सप्लाई करी जाएगी मुझे नहीं पता, तो सरकार ने बोल रखा है अठारह परसेंट का रेट मान के चलिएगा। और अगर आपको ये नहीं पता है कल को ये इंटर स्टेट सप्लाई होगा या फिर इंटर स्टेट सप्लाई होगा, तो सरकार ने बोल रखा है मान के चलिएगा कि ये इंटर स्टेट सप्लाई होने वाला है, एज्यूम करके चलिएगा, लेकिन टैक्स तो हमें अभी की अभी चाहिए। तो वो जो भी आप एडवांस के बेसिस पर टैक्स देंगे जहाँ पे सप्लाई नहीं हुआ होगा, इनवॉइस आपने इशू नहीं करा होगा, वो आपको यहाँ पे रिपोर्ट करना होता है। और सोचिए देखिए, उस सप्लाई के रिस्पेक्ट में कभी भी आपसे यहाँ पे इनवॉइस का नंबर मांगा जाएगा? नहीं मांगा जाएगा। क्यों नहीं मांगा जाएगा? क्योंकि इनवॉइस इशू हुआ ही नहीं है, अभी बस मुझे एडवांस मिला है। तो यहाँ पे आपसे सरकार वही इन्फॉर्मेशन मांगने वाली है जो भी आप एक्चुअली फर्निश कर सकते हैं। जल्दी से मैं आपको दिखा भी देता हूँ। ये देखिए, वही चीज़, कौन सी स्टेट के रिस्पेक्ट में कितना कितना एडवांस मिला है, सप्लाई का टाइप क्या है। लेटर से आसाम से मुझे मिला है, इंटर स्टेट ऑटोमेटिकली उन्होंने पिकअप कर दिया है। उसके बाद आपको बस ये बताना है कि ग्रॉस अमाउंट कितना रिसीव हुआ है, यानी कि टैक्सेबल वैल्यू कितनी निकल के आ रही है जिस पर टैक्स कंप्यूट करना होगा। टैक्स वो ऑटोमेटिकली कंप्यूट कर देंगे और उसके बाद टैक्स सरकार को आप जमा करवा सकते हैं। कल को जब भी एक्चुअली सप्लाई हो जाएगा इस वाले सप्लाई के अगेंस्ट, इस वाले एडवांस के अगेंस्ट, वो चीज़ आपको कहाँ पर रिपोर्ट करनी होती है, दिखाता हूँ वो चीज़ भी मैं आपको टेबल नंबर इलेवन बी के अंदर रिपोर्ट करनी होती है। यहाँ पे देखिए, एडजस्टमेंट ऑफ द एडवांसेस, जो भी एडवांसेस पर टैक्स आपने पे कर रखा है, कल को सप्लाई भी होगा ना, तो जब भी एक्चुअली सप्लाई हो जाता है एडवांस को आप एडजस्ट कर देते हैं उस सप्लाई के तहत, उस सप्लाई के अगेंस्ट जो भी सप्लाई आपने रिपोर्ट करा होगा टेबल नंबर सेवन में या फिर table number four A four B वगैरह वगैरह किसी भी टेबल में, उसके अगेंस्ट जब भी इस एडवांस को एडजस्ट करा जाता है तब एडजस्टमेंट आपको डिक्लेयर करनी पड़ती है टेबल नंबर इलेवन बी इसके अंदर। नेक्स्ट चीज़, आपको H S N wise summary देनी होती है आउटवर्ड सप्लाईज की, यानी कि आपको ये बताना होता है कि इस पर्टिकुलर पीरियड के अंदर, मई मंथ के अंदर जिसकी मैं रिटर्न फर्निश कर रहा हूँ, इस एच एस एन कोड के गुड्स मैंने इतनी इतनी वैल्यू के सप्लाई कर दी है जिस पे इतना जीएसटी मैंने पे करा है। दूसरे एच एस एन कोड के गुड्स या फिर सर्विसेज मैंने इतनी इतनी वैल्यू के सप्लाई कर दी है जिस पे इतना जीएसटी पे करा है। हर एच एस एन कोड के लिए या फिर एस एस सी कोड के लिए जो भी आपने सप्लाई करा होगा वो आपको यहाँ पर समरी के तरीके से बताना होता है। नेक्स्ट, डॉक्यूमेंट्स आपको बताने होते हैं, खोल के दिखा भी देता हूँ। मान लीजिए आपने इनवॉइसेज इशू करे हैं तो आपसे पूछा जाता है कौन से नंबर से लेके कौन से नंबर तक के आपने इनवॉइसेज इशू करे हैं। यहाँ पे आपको बताना होता है from this serial number to this serial number total कितने इनवॉइसेज इशू करे हैं इस पीरियड में, कितने कैंसिल करे हैं, नेट बेसिस पे कितने इशू हो गए वगैरह वगैरह, ये सारी इन्फॉर्मेशन आपसे ली जाती है। इनवॉइसेज के रिस्पेक्ट में भी ली जाती है जो भी आपने आउटवर्ड सप्लाई के लिए इशू करे हैं। इनवर्ड सप्लाई अगर आपने रिसीव करा है किसी भी अनरजिस्टर्ड इंसान से तो वहाँ पे आपने इनवॉइसेज कितने इशू करे हैं, revised invoices, debit note, credit note वगैरह वगैरह, जितने भी डॉक्यूमेंट्स निकल के आ सकते हैं सबका सीरियल नंबर आपसे पूछा जाता है। क्यों?
ताकि सरकार को पता रहे कि आपकी बुक में जितने भी आप इनवॉइसेस इशू कर रहे हैं उसकी फोटो तो मांगी नहीं जा रही, बस डेटा मांगा जा रहा है। तो डेटा के साथ साथ सरकार के दिमाग में ये भी रहे कि आपने कौन से कौन से इनवॉइसेस किस किस पीरियड में एक्चुअली इशू करे हैं, ताकि कल को आप ये चीज़ ना कर पाएँ कि आप अपनी बिल बुक के अंदर कुछ इनवॉइसेस को ब्लैंक छोड़ रहे हो कि अगर कल को पकड़ा जाऊंगा तो ये जो ब्लैंक इनवॉइसेस हैं यहाँ पे कुछ ना कुछ वैल्यू दिखा के सरकार को बता दूंगा कि मैंने इनवॉइसेस तो इशू करे थे, उसमें मैंने कोई भी झोलमाल नहीं कर रखा, लेकिन इसको मैं रिपोर्ट करना भूल गया या फिर कोई भी और गलती हो गई थी। अपने आप को आप बोनाफाइड इवेजन वाले केस में नहीं डाल पाए। आपकी मैलिफाइड अगर इंटेंशंस थी जिसके तहत आपने इनवॉइस इशू करा ही नहीं था किसी भी सप्लाई का, तो सरकार को पता चल जाए। कैसे वो बता सकते हैं, भाई साहब आपने तो अपनी मई मंथ की रिटर्न के अंदर बताया था कि इनवॉइसेस नंबर 15 टू 20 आपने यही इशू करे थे, और 15 टू 20 आपकी बिल बुक में अगर देखा जा रहा है तो उसमें कोई भी इनवॉइस नहीं आ रहा जिसमें आपने ये वाला सप्लाई डिनोट करा हो जिसको हमने रोड पे पकड़ा है आपके ट्रक के अंदर। तो आप यहाँ पे टैक्स एवेजन करने की कोशिश कर रहे थे, आप पे प्रॉपर पेनल्टी, इंटरेस्ट वगैरह वगैरह सारी की सारी चीज़ें लगने ही वाली हैं। तो जितना डेटा उनके पास होगा उतने ज़्यादा अच्छे तरीके से वो टैक्स एवेजन को रोक सकते हैं। तो वो डेटा भी आपसे यहाँ पे लिया जाता है। नेक्स्ट चीज़ यहाँ पे देखिए, टेबल नंबर 11A। अगर आपने टैक्स लाइबिलिटी जो भी एडवांसेस पे पे करी थी यहाँ पे फिल इन करके टेबल नंबर 11A में इसमें कोई अमेंडमेंट करना चाहते हैं कि पुराने पीरियड में मैंने यहाँ पे इस टेबल के तहत कुछ भी बताया था, गलत बता दिया था, उसको चेंज करना चाहते हैं करंट मंथ की रिटर्न को यूज़ करके, तो कर सकते हैं। कैसे? इस वाली टेबल को यूटिलाइज करके। और मान लीजिए एडजस्टमेंट ऑफ एडवांसेस, इस वाली टेबल में पुराने मंथ की किसी भी रिटर्न में आपने गलती कर दी थी तो अमेंडमेंट की ये वाली टेबल को यूटिलाइज करके उसको भी चेंज कर सकते हैं। एंड लास्टली टेबल नंबर 7 में अगर आपने कोई भी एरर कर दिया था, यहाँ पे कोई भी पुराने मंथ की रिटर्न में गलती कर दी थी, उसको कैसे चेंज कर सकते हैं? यहाँ पे चेंज कर सकते हैं टेबल नंबर 10 के अंदर अपडेट करके इस अमेंडमेंट टेबल को यूटिलाइज करके। तो मैंने आपको दिखाया क्या इन शॉर्ट, मल्टीपल टेबल्स हैं जिनमें अलग अलग डेटा लिया जाता है, काफ़ी सारी चीज़ें मैंडेटरी कर दी जाती हैं जो भी उस टेबल के लिए रेलेवेंट हो। और उसके साथ साथ हर टेबल में जहाँ पे भी आपने कोई भी गलती कर दी होगी, गलती का कोई भी स्कोप होता है एंड इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन होती है, उस गलती को सही करने के लिए, सुधारने के लिए, रेक्टिफाई करने के लिए आपको अमेंडमेंट टेबल कोई ना कोई देखने को मिलेगी। वो अमेंडमेंट टेबल को यूटिलाइज करके पुराने मंथ की रिटर्न को रिवाइज करा जा सकता है। अब ये सारी की सारी इन्फॉर्मेशन जो भी मैंने आपको बताई है, I hope कि क्लास के प्रोविजंस के साथ साथ इसको देख के आपको ज़्यादा क्लैरिटी मिली होगी कि कौन सी इन्फॉर्मेशन कैसे मांगी जाती है और क्यों कंसोलिडेशन के लिए बोला जाता है, हर चीज़ के पीछे लॉजिक क्या है, और यही लॉजिक समझ के धीरे धीरे करके जीएसटी आपको बहुत आसान लगने लग जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब मैं क्या करने वाला हूँ, डेटा को एक्चुअली पॉपुलेट करवा के मैं इस रिटर्न को फर्निश कर दूंगा। कैसे फर्निश करूंगा? जैसे ही पूरा का पूरा डेटा आप डाल देते हैं हर टेबल के अंदर, उसके बाद आपको करना होता है क्लिक जनरेट GSTR 1 समरी पे, जिसके बाद ये जितनी भी आपको समरी देखने को मिल रही है ना हर जगह पे, ये पॉपुलेट हो जाएगी। अंदर जितना भी डेटा डाला जाता है सारा का सारा बाहर दिख जाएगा और एक समरी जनरेट हो जाती है जहाँ पे आपने जो भी डेटा डाला होता है वो सबमिट करने के लिए तैयार हो जाता है। समरी से चेक कर लीजिएगा जो भी आपने डेटा डाला है वो एक्चुअल टैक्स लाइबिलिटी जितनी आपकी पे करनी बनती है वो दिखा भी रहा है, ताकि आपने कहीं पे भी गलती ना करी हो।
उसके बाद आप क्या कर सकते हैं, I acknowledge that जितनी भी चीज़ें आप फर्निश कर रहे हैं, जो भी डेटा दे रहे हैं वो सही है, उस पर क्लिक कर दीजिएगा। और उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद आपको प्रीव्यू कर सकते हैं, करना चाहते हैं तो, कि आपने सारा डेटा सही से फर्निश कर दिया है। हेल्दी प्रैक्टिस होती है, प्रीव्यू कर लीजिएगा। उसके बाद सबमिट पे क्लिक करिएगा और सबमिट पे क्लिक करने के बाद आप फाइल रिटर्न पे क्लिक कर दीजिएगा। ये दोनों ही चीज़ें करने के बाद आपकी रिटर्न फर्निश हो जाती है। लेकिन अभी बस G S T R one furnish हुई है, इसको समझने में हमें जितना टाइम लगा है उससे बहुत ही कम ट्वेंटी परसेंट, टेन परसेंट टाइम लगने वाला है G S T R three B उसको फर्निश करने में। उसको भी एक बार जल्दी से देख लेते हैं कि वो आपको क्या प्रोसेस बताती है, किस तरीके से फर्निश करी जाती है। ये देखिए, हम वापस आ गए हैं रिटर्न डैशबोर्ड पे। अब किसके लिए आए हैं, अब G S T R three B उसको देखने के लिए आए हैं कि वो कैसे फर्निश करी जाती है। तो वही प्रोसेस चालू करते हैं। मई मंथ को सिलेक्ट करते हैं, सर्च पे क्लिक करते हैं, नीचे जाते हैं और G S T R three B उसको फर्निश करने के लिए प्रिपेयर ऑनलाइन उस पर क्लिक करते हैं। चलिए जी, सबसे पहले क्वेश्चन मुझसे पूछा जा रहा है कि ये जो रिटर्न आप फर्निश करना चाह रहे हैं G S T R three B, क्या निल रिटर्न फर्निश करना चाह रहे हैं? मैं बोलूँगा नहीं भाई, कुछ ना कुछ डेटा तो है जो कि मुझे पॉपुलेट करना है। तो यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा नो पे और उसके बाद नेक्स्ट वहाँ पे क्लिक करूँगा। यहाँ पे मुझे दिखा रहा है कि G S T R one, G S T R two B वगैरह वगैरह आपकी जनरेट अभी तक नहीं हुई है। क्यों जनरेट नहीं हुई है? G S T R one इसलिए जनरेट नहीं हुई है क्योंकि मैंने फर्निश नहीं करी, अभी तो बस आपको दिखाई गई थी। और G S T R two B ये जनरेट क्यों नहीं हुई है? ये जनरेट इसलिए नहीं हुई है because G S T R one furnish करने की ड्यू डेट अभी तक नहीं आई है। तो मेरे जो सप्लायर्स हैं, जिनसे मैंने इनवर्ड सप्लाईज लिए हैं, उनकी भी ड्यू डेट नहीं आई होगी और उनकी G S T R one की जब तक ड्यू डेट नहीं आती है तब तक मेरी G S T R two B वो भी पॉपुलेट नहीं होने वाली, जनरेट नहीं होने वाली। कोई दिक्कत नहीं है, मैं आपको दिखा तो पाऊंगा वो सारी की सारी चीज़ें जो भी मैं आपको दिखाना चाह रहा हूँ। देखिए जी, यहाँ पे आपकी उतनी सारी टेबल्स नहीं है जितनी भी G S T R one में आपको देखने को मिल रही थी। ऐसा क्यों है? क्योंकि इसको बोला जाता है समरी रिटर्न। ये डिटेल्ड रिटर्न नहीं है, उतनी डिटेल नहीं है जितनी डिटेल्ड आपकी G S T R one निकल के आती है। वहाँ पे आपको इनवॉइस वाइज काम करना पड़ता है, यहाँ पे वो सब करने की जरूरत नहीं है। छोटा सा प्रोसेस है, देख लीजिएगा। जैसे ही आप अपनी आउटवर्ड सप्लाईज की इन्फॉर्मेशन फर्निश करते हैं G S T R one में, ये वाली टेबल आपकी ऑटो पॉपुलेट हो जाएगी, टेबल नंबर 3.1, जहाँ पे आपको क्या दिखाया जाएगा, आपके आउटवर्ड सप्लाईज इतने इतने के निकल के आ रहे थे, जहाँ पे टोटल टैक्सेबल वैल्यू इतनी थी, आई जी एस टी इतना पेबल है, C G S T, S G S T, cess सब इतना इतना पेबल है। कुछ भी आपको पंच इन करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, सारा का सारा G S T R one वहाँ से उठा के यहाँ पे डाल दिया जाएगा। नेक्स्ट आपको ये बताया जाएगा आउटवर्ड सप्लाईज आपके जो भी हैं जीरो रेटेड सप्लाईज, वो अलग से बताए जाएंगे। क्यों? इन सप्लाईज के रिस्पेक्ट में हो सकता है आपने टैक्स पे करा हो, रिफंड वाले प्रोसेस में जाएं, हो सकता है टैक्स पे ही नहीं करा हो, तो इनको अलग से दिखाया जाता है। नेक्स्ट अदर आउटवर्ड सप्लाईज यानी कि निल रेटेड एग्जेम्प्टेड सप्लाईज, इनको आपको दिखाया जाता है। अलग टेबल में अपलोड करे थे ना ये वाले हमने, ये भी आपको अलग से दिखाए जाते हैं, लेकिन इन पे क्योंकि टैक्स पेबल नहीं होता तो आगे के सारे के सारे सेल्स आपके ग्रे आउट करे गए हैं। नेक्स्ट चीज, इनवर्ड सप्लाईज जिन पे आप टैक्स पे कर रहे हैं रिवर्स चार्ज में, वो आपको यहाँ पे दिखाए जाते हैं पॉइंट नंबर डी के अंदर, यहाँ पे आपको पॉपुलेट करने होते हैं। And the last one is non GST outward supplies. ऐसे कौन से सप्लाईज है जिन पे जीएसटी आता ही नहीं है। ऊपर पॉइंट नंबर सी में बस निल रेटेड और एग्जेम्प्टेड सप्लाईज कवर करे गए थे, लास्ट वाले पॉइंट में आपके नॉन जीएसटी सप्लाईज भी कवर कर दिए गए हैं। इन पे भी क्योंकि जीएसटी नहीं आता तो आगे वाले सेल्स आपके ग्रे आउट करे गए हैं। यहाँ पे आधे से ज़्यादा डेटा आपका पॉपुलेटेड होगा GSTR 1 से, जो चीज़ें पॉपुलेटेड नहीं है आप मैनुअली कर सकते हैं।
ये करने के बाद, चेक करने के बाद कि सारी की सारी चीज़ें हैं, कैंसिल करिएगा। इनफैक्ट कैंसिल मत करिएगा, कंफर्म करके बाहर आ जाइएगा। बाहर आने के बाद देखिए नेक्स्ट टेबल में आपको क्या बताया जा रहा है, इंटर स्टेट सप्लाईज आपने कितने के करे हैं, कितने के नहीं करे हैं, ये इन्फॉर्मेशन भी आपकी G S T R one वहाँ से पॉपुलेट होकर यहाँ पे आ जाएगी। मेन काम कहाँ पे होने वाला है? मेन काम आपका यहाँ पे होने वाला है, जो कि आप G S T R three B में ही करेंगे, G S T R one के अंदर आपने नहीं करा होगा। G S T R one में आपने कोई भी टेबल के अंदर इनपुट टैक्स क्रेडिट के बारे में बात नहीं करी थी। इसके बारे में बात कहाँ पे करी जाती है? I T C जो भी हम अवेल करने की बात करते हैं, कहाँ से अवेल करा जाता है? यहाँ से अवेल करा जाता है G S T R three B से। कैसे करा जाता है देखिए, आपसे पार्ट ए के अंदर पूछा जा रहा है कितना आईटीसी आपको अवेलेबल होना चाहिए, वेदर इन फुल और इन पार्ट, यानी कि इस मंथ में, इस मंथ की रिटर्न को फर्निश करके कितना आईटीसी आप अवेल करना चाहते हैं, अपने क्रेडिट लेजर में कितना पैसा ऐड करना चाहते हैं। अब आप यहाँ पे जितने भी फिगर डालेंगे ना, पूरे का आईटीसी आपको मिल जाएगा। लेकिन अगर आपने गलत फिगर डाल दी तो उसके लिए रिपरकशंस निकल के आ जाएंगी। आपको आईटीसी रिफंड करना पड़ेगा अलग अलग तरीकों से, डायरेक्ट या फिर इनडायरेक्ट तरीके से, पेनल्टी, इंटरेस्ट वगैरह वगैरह, मल्टीपल दिक्कतें निकल के आ जाएंगी। तो एडवाइजेबल क्या होने वाला है, अपनी G S T R two A two B उन दोनों को देखिए, वहाँ पे आपको पता चलेगा कितना इनपुट टैक्स आपके जीएसटी नंबर से मैप करा गया है। और उसके बाद अपनी जो सेक्शन नंबर 16 टू 21 के तहत हमने जितनी भी कंडीशंस पढ़ी थी सारी की सारी चेक करिएगा, और किसी भी इनपुट टैक्स पे जिसका आईटीसी आप लेने की सोच रहे हो चेक कर लीजिएगा सारी कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है क्या। अगर एक भी कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हो रही है आईटीसी मत लीजिएगा, नहीं तो आपको दिक्कत हो जाएगी। ले पाएंगे लेकिन बाद में आपको रिवर्स करना पड़ेगा जैसे ही डिपार्टमेंट पकड़ लेगा तब। तो आईटीसी उतना ही लीजिएगा जो भी section number 16 to 21 and the corresponding CGST rules वहाँ पे आपको अलाउ करा गया है। तो यहाँ पे मैं डालूंगा इंपोर्ट ऑफ गुड्स, उनके रिस्पेक्ट में इतना आईटीसी ले रहा हूँ, सर्विसेज के रिस्पेक्ट में इतना ले रहा हूँ, बाकी इनवर्ड सप्लाईज पे इतना ले रहा हूँ, ISD input service distributors, again CA final level का कॉन्सेप्ट है, उनसे इतना इतना आईटीसी मुझे एलोकेट करा गया है, एंड बाकी जितना भी आईटीसी ऊपर के चार पॉइंट्स में नहीं आ रहा वो मैं इतना इतना ले रहा हूँ with respect to all of these taxes. सबके रिस्पेक्ट में अलग अलग बताना पड़ेगा ताकि आपके क्रेडिट लेजर में सबके लिए अलग अलग जाए। अलग अलग क्यों जाएगा? Because utilisation पे लिमिट्स होती हैं, जैसे कि सीजीएसटी का आईटीसी एसजीएसटी की पेमेंट के लिए यूटिलाइज नहीं करा जा सकता वगैरह वगैरह। अब ये प्रोसेस करने के बाद देखिए पॉइंट नंबर बी के अंदर आपसे पूछा जाता है आईटीसी कितना आपको रिवर्स करने की जरूरत पड़ रही है। पुराना आईटीसी कुछ ना कुछ हो सकता है जो कि आपने अवेल कर रखा है, लेकिन किसी ना किसी कंडीशन के सेटिस्फाई ना होने की वजह से या फिर कोई भी पॉइंट ट्रिगर होने की वजह से CGST Act के अंदर आपको क्या करना पड़ रहा है, आईटीसी रिवर्स करना पड़ रहा है। तो आपसे पूछा जा रहा है रूल नंबर 42 या फिर 43 of the CGST SGST rules, उनके तहत रिवर्स करना पड़ रहा है। तो यहाँ पे डेटा को पॉपुलेट करिएगा टॉप लाइन के अंदर। और अगर किसी और रीजन की वजह से आईटीसी आपको रिवर्स करना पड़ रहा है, जैसे कि 180 डेज में पेमेंट आपने नहीं करी है इनवर्ड सप्लाईज के रिस्पेक्ट में, तो भी आईटीसी रिवर्स करना पड़ता है। तो पॉइंट नंबर 2 के अंदर डेटा को पॉपुलेट करिएगा। नेट आईटीसी कितना आपको इस महीने के अंदर मिलने वाला है, कैसे पता चलेगा? पॉइंट ए में आपने जो भी चीज़ें फिल करी होंगी माइनस पॉइंट बी में जितना भी आईटीसी आपको रिवर्स करना है उतना इस महीने में आपको अवेल करने दिया जाएगा। And lastly point number D में आपको अलग से मेंशन करके बताना पड़ता है कि सेक्शन नंबर 17(5 के तहत कौन सा इनपुट टैक्स है जिसका क्रेडिट आप नहीं ले पाए क्योंकि उस इनपुट टैक्स पे क्रेडिट को ब्लॉक कर दिया गया था स्पेसिफिकली प्रोवाइड करके सेक्शन नंबर 17(5 में, या फिर किसी भी और रीजन की वजह से अगर कोई भी आईटीसी आपका इनएलिजिबल होता है वो भी आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं।
सब कुछ करने के बाद जैसे आप कंफर्म पे क्लिक करेंगे आपको पता चल जाएगा कितना क्रेडिट इस पर्टिकुलर मंथ में आप अवेल कर सकते हैं। That added to your credit balance जो भी आपके लेजर में होगा, दोनों ऐड होने के बाद क्या हो जाएगा, जितना भी अमाउंट निकल के आ जाता है वो आपके क्रेडिट लेजर का एक्टिव बैलेंस होने वाला है, जिसको यूटिलाइज कर सकते हैं आप पेमेंट करने के लिए ऑफ द अमाउंट जो भी आपको पे करना पड़ेगा इस पर्टिकुलर पीरियड में। तो ये चीज़ें हो जाएंगी। उसके बाद यहाँ पे भी आपसे पूछा जा रहा है exempt, nil and non GST inward supplies, ये कितने हैं। पिछली वाली रिटर्न में क्या पूछा जा रहा था, GSTR 1 में आउटवर्ड सप्लाईज के बारे में पूछा जा रहा था, निल, एग्जेम्प्टेड और नॉन जीएसटी सप्लाईज के रिस्पेक्ट में। यहाँ पे इनवर्ड सप्लाईज के बारे में पूछा जा रहा है। नेक्स्ट चीज इंटरेस्ट और लेट फीस, ये आपको कितनी पे करनी पड़ रही है, यानी कि अगर आपने ड्यू डेट पे पेमेंट नहीं करी है टैक्स की जो भी आपको पे करना पड़ता है तो लेट फीस पे करनी पड़ती है, इंटरेस्ट पे करना पड़ता है, जितना भी पे करना पड़ता है यहाँ पे आप पॉपुलेट करते हैं और पॉपुलेट करने के बाद आप उसकी पेमेंट यहाँ से कर सकते हैं GSTR 3B furnish करने के टाइम पे। जैसे ही सारी टेबल्स आपने फर्निश कर दी होंगी उसके बाद आप क्या करेंगे, उसके बाद आप सेव करेंगे GSTR 3B को और उसके बाद प्रोसीड टू पेमेंट वहाँ पे क्लिक करेंगे और प्रोसीड टू पेमेंट क्लिक करने के बाद चालान आपका जनरेट हो जाएगा। चालान में आपको बता दिया जाएगा कितनी कितनी आपको पेमेंट करनी है, यानी कि मान लीजिए 2 लाख रुपए की CGST की लाइबिलिटी थी, 30,000 रुपये का ITC का आपके पास बैलेंस है, तो आपको 1,70,000 रुपये की उतने की पेमेंट करनी होगी। ऐसे ही जितना भी आपके पास ITC होगा अलग अलग टाइप के GSTs का एंड जितनी भी आउटपुट टैक्स लाइबिलिटी आ रही होगी उसमें जो भी यूटिलाइजेशन का रूल आपको क्लास में मैं बताता हूँ वो ऑटोमेटिकली सॉफ्टवेयर लगा के आपको बता देगा। आपको सोचना नहीं पड़ेगा कितना ITC कहाँ से यूटिलाइज करना चाहिए। जो भी ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन होती है जहाँ पे कम से कम कैश आपको अपनी जेब से पे करना पड़े, वो ही ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन सिस्टम आपको जनरेट करके बता देगा कि ऐसे आपको यूटिलाइज करना चाहिए। आप किसी और तरीके से करना चाहते हैं कर सकते हैं। तो वैसे करके आपको चालान जनरेट करके बता दिया जाएगा इतने की पेमेंट करनी है, पेमेंट करिएगा और उसके बाद पेमेंट करने के बाद जैसे ही आपके कैश और क्रेडिट लेजर में मिला के सफिशिएंट बैलेंस हो जाता है इस GSTR 3B वाली आउटपुट टैक्स लाइबिलिटी को पे करने का, आप उस बैलेंस को सेट ऑफ कर देते हैं लाइबिलिटी के साथ, जिसकी वजह से होता क्या है, क्रेडिट लेजर कैश लेजर दोनों के दोनों डेबिट हो जाते हैं with the amount of liability जो भी आपने सेट ऑफ करी है, एंड इलेक्ट्रॉनिक लाइबिलिटी रजिस्टर जो भी आपका डेबिटेड होता है वो क्रेडिट हो जाता है। आपकी पेमेंट कंप्लीट हो गई है। फाइनली आपको क्या करना होगा, आपको GSTR 3B ये फर्निश करनी होगी, जिसको फर्निश करने के बाद आपकी GSTR 1, GSTR 3B दोनों को फर्निश करने का प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है। तो यहाँ पे आई होप आपको काफ़ी सारी चीज़ें जानने को मिली होंगी जो कि थियोरेटिकली आपको लेक्चर्स में नहीं समझ आई होंगी या फिर शायद समझ आने की ज़रूरत भी नहीं महसूस हुई होगी। आपको लेक्चर्स पढ़ के नहीं लगा होगा कि कोई भी चीज़ मिसिंग है। ICAI ने सिलेबस में जो भी चीज़ें डाली थी अपने आप में काफ़ी लगती हैं, लेकिन जब भी ये चीज़ें प्रैक्टिकली पता चलती हैं काफ़ी कुछ नया सीखने को मिलता है जो कि प्रैक्टिकली हो सकता है आपने आर्टिकलशिप में नहीं सीखा हो, क्योंकि GST का काम आपकी फर्म में आपको नहीं मिल रहा हो। नहीं भी मिल रहा होगा तो भी कोई दिक्कत नहीं है, अभी कुछ ना कुछ आपने सीख लिया होगा। किसी भी इंसान की रिटर्न फर्निश करने के लिए थोड़े बहुत केपेबल आप हो गए हैं। थियोरेटिकली और नॉलेज लीजिएगा और ज़्यादा केपेबल होते रहेंगे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care of self, good night, bye bye.